हो जाएगा पक्का। नाम लिखोगे चैप्टर का, Capital structure. Five to ten marks, दस नंबर से ज़्यादा का आया नहीं है कभी, दस नंबर मान के चलो। अब आगे नहीं मालूम मुझे क्या होने वाला है। अच्छा, इंस्टीट्यूट का जब मॉड्यूल देखोगे तो उसमें मार्किंग स्कीम आती है ना, इसमें है कि नहीं पता। मार्किंग स्कीम आती है कि कौन सा चैप्टर कितना परसेंटेज वेटेज है,
अलग से।
है ना, वो किसी काम के नहीं। हाँ, तो उसके हिसाब से चलने की कोशिश मत कर। पहला इसमें पढ़ना है EBIT EPS decision. EBIT मतलब समझते हो ना? अर्निंग बिफोर, हाँ, अच्छा, लेवरेज में तो पढ़ा हुआ। और दूसरा हमें पढ़ना है capital structure theory, capital structure theory. तो समझ में आ गया होगा आपको कि न्यूमेरिकल पार्ट कौन सा है इसमें, दोनों ठीक। <laughs> थ्योरी में वैसे भी पढ़ाने में ज़्यादा विश्वास नहीं रखता, तो पहले न्यूमेरिकल करेंगे ज़्यादा अच्छा। सर इसमें क्या पढ़ेंगे, इसमें बड़े-बड़े लोग आएंगे, net income approach, net operating income approach, M M approach, ये पता नहीं with tax without tax, sir क्या है पता नहीं। खैर हम पहले क्या पढ़ रहे हैं, E B I T E P S and. Sir ये है क्या चीज़, एग्जाम्पल से करते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट लिखोगे E B I T E P S. इसका क्वेश्चन अगर आएगा जनरली तो दस नंबर का आता है।
कोई दिक्कत नहीं। तो वैसे ही बनाना जैसे मैं बना। कंपनी कंपनी बनाना स्टार्ट करो मेरे साथ साथ। फिर कंपनी का नाम लिखते हैं ए लिमिटेड। अगर ये एग्जाम्पल आपने कर लिया ना सर, कुछ भी नहीं लिखवाया, कुछ लिखवाने की ज़रूरत नहीं, ये एग्जाम्पल कर लिया तो समझ लो हमारे आधे से ज़्यादा क्वेश्चन बन जाएंगे। ये एग्जाम्पल अच्छे से कर। कंपनी का, क्योंकि कंपनी पहले से है तो existing capital structure, equity share capital है कंपनी में पहले से दस हज़ार का दस हज़ार शेयर्स है और सौ रुपये का एक लेते, बताओ कितना हो गया? दस हज़ार इंटू सौ, दस लाख, दस लाख ही है। और साथ में डेट भी है ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर्स, और ये टोटल कितने का है? पाँच लाख। ट्वेल्व परसेंट का मतलब समझ रहे हो? अच्छा, और कंपनी के पास बस इतने, तो टोटल मिलाकर कितना हो गया यार? पंद्रह लाख। तो कंपनी के पास पहले से इक्विटी शेयर कैपिटल है और डिबेंचर भी इशू किया, तो टोटल कितना फंड है? पंद्रह लाख। जो पंद्रह लाख कंपनी ने अरेंजमेंट किया था उसको उन्होंने क्या कर रखा है, उन्होंने इन्वेस्टमेंट करके कर दिया है। इट मीन्स हो चुका है इन्वेस्टमेंट किसी प्रोजेक्ट में, तो प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट कितना रुपए इन्वेस्टमेंट किया? पूरा पंद्रह, पंद्रह लाख रुपए को प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट किया। प्लीज़ मेरे साथ साथ बनाना, मैं आपको टाइम नहीं दे पाऊँगा, ठीक। और जो इन्वेस्टमेंट किया उस पर कमा रहा है, जिसको हम मैं नाम बोल रहा हूँ ई बी आई टी, तीन लाख रुपए।
तीन लाख रुपए। आ, ये दोनों ही है, क्या इसको मैं कैपिटल एम्प्लॉयड बोल सकता हूँ? कैपिटल एम्प्लॉयड बताओ, तीन लाख रुपए कमाया जा रहा है पंद्रह लाख पे, परसेंटेज बता सकते हो क्या? बीस परसेंट कैसे निकाल रहे हो? तीन लाख डिवाइडेड बाय पंद्रह लाख, इसका नाम बोलो क्या है? रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड? दोनों एक ही है, है ना? ज़्यादा दिमाग नहीं चलाएंगे। EBIT divided by ROI बोलते जिसको आप, रिटर्न, हालांकि रेशो में मैं पढ़ाऊंगा, या EBIT divided by capital. अब कंपनी को पता लगा कि यार और क्योंकि कमाई खूब होने वाली है तो एक काम करते और पैसा लगाते हैं। पैसा कहाँ से आएगा? व्यवस्था तो करना पड़ेगा। और बोले अगर हम कमा कि सर कितना और लगाने का सोच रहे हैं, तो कितना और लगा, एडिशनल कितना लगाने का सोच रहे हैं, तो सर एडिशनल लगाने का सोच रहे हैं कितना ले लेते हैं, पाँच लाख। और कितना लगाने का सोच रहे हैं? पाँच लाख एडिशनल। अभी कितना है? तीन लाख रुपया कमा रहे हो। क्या इसमें से इंटरेस्ट माइनस हो चुका है? तो ये जो पैसा कमा रहे हैं किसके लिए कमा रहे हो? इक्विटी के लिए कि डेट के लिए कि दोनों के लिए? दोनों के लिए। अब पांच लाख और लगाएंगे तो बताओ ऑन एन एवरेज आपको क्या लगता है कितना कमाएंगे? अभी दस पंद्रह लाख लगा के हम कितना कमा रहे हैं? तीन लाख। अगर हम पांच लाख और लगा देंगे तो टोटल मिलाकर कितना कमाएंगे? ये मुझे टोटल मिलाकर कितना कमाओगे? कैसे भी करो, कुछ भी करो, आपके जब पंद्रह लाख लगाया है, पंद्रह लाख तो तीन लाख कमा रहा है, तो पांच और लगा रहा है तो टोटल कितना कमाएंगे?
टोटल पूछ रहा
हाँ मैं टोटल पूछ रहा हूँ। चार लाख है ना? देखो यार पंद्रह लाख पे तो तीन कमा रहा है, तो अब टोटल कितना हो गया? पंद्रह नहीं हुआ, बीस हो गया। या फिर पांच लाख का बीस परसेंट, पांच लाख का बीस परसेंट कितना? एक लाख, तो तीन और एक चार। ठीक है सर, तो लगाओ फिर तो एक लाख एक्स्ट्रा आएगा, पर पैसों का अरेंजमेंट भी तो करना पड़ेगा। चलो पैसों का अरेंजमेंट करेंगे। अब यहाँ आपके पास जगह है ना कॉपी में, चलो मैं एजम्पशन ले रहा हूँ कि है, ठीक है। अब पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से, कहीं भी डिजाइन विजाइन बनाओ, कुछ भी करो सर, पैसों का अरेंजमेंट करने के हमारे पास पहला तरीका, फर्स्ट लिखोगे, फर्स्ट।
पहला एक काम करते, शेयर्स इश्यू कर देते, टेंशन ही खत्म। और शेयर्स कितने इश्यू करना पड़ेगा, मान लो सौ रुपए का ही शेयर्स है, या प्राइस अलग कर दे, एक सौ पच्चीस का शेयर है, तो पाँच लाख डिवाइडेड बाय एक सौ पच्चीस, चार हजार। तो पहला अल्टरनेटिव है इश्यू फोर थाउजेंड शेयर्स, और मार्केट प्राइस क्या चल रहा है एक सौ पच्चीस, उस समय एक सौ पच्चीस चल रहा, आज एक अल्टरनेटिव तो ये हो गया, हो गया पाँच लाख। फिर मन करता है कि नहीं यार ऐसा नहीं करते, और कोई दूसरा तरीका हो सकता है हमारे पास। अल्टरनेटिव इश्यू कर देते हैं वन थाउजेंड शेयर्स, कितने रुपए के हिसाब से एक सौ पच्चीस, टेंशन खत्म, तो भी पाँच लाख का व्यवस्था हो जाएगी। ठीक है, या तो चार हज़ार शेयर एक सौ पच्चीस के हिसाब से इश्यू कीजिए, या तो एक हज़ार शेयर्स एक सौ पच्चीस के हिसाब से। अधूरा सुनने की आदत है, एंड लिख रहा हूँ ना, and, and, and thirteen percent debenture for balance. Last third issue two thousand shares कितने के हिसाब से एक सौ पच्चीस and fifteen percent preference shares for balance. Tax rate कितना परसेंट लिखना है, थर्टी, हमारा फेवरेट। अब सवाल मालूम है क्या है हमारा? सवाल बस ये है कि पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से किया जाए, या तो इक्विटी से, या तो इक्विटी प्लस डिबेंचर से, या तो इक्विटी प्लस प्रेफरेंस शेयर से। कैसे पता लगाएँगे किसको बेस माने? अल्टीमेटली कंपनी है किसकी? आपकी, मतलब शेयर होल्डर की। तो यार आपको फायदा होना चाहिए, और आपको फायदा कैसे होगा? ईपीएस, ईपीएस निकालना आता है ना, ईपीएस जिसमें ज्यादा आएगा वो हमारे लिए अच्छा है। तीनों अल्टरनेटिव से हम ईपीएस लगाएँगे, निकालेंगे, ठीक है। अच्छा, ईबीआईटी कितना आएगा? आएगा मतलब एस्टिमेटेड ईबीआईटी नहीं, अगर हम इससे पैसे उठाए तो कितना आएगा?
फिर से फिर से फिर से फिर से फिर से सुनना, ये काम की चीज़ है। अगर यहाँ से पैसे उठाएँगे पाँच लाख तो ईबीआईटी कितना आएगा? मतलब टोटल मिलाकर चार लाख। और यहाँ से नहीं, यहाँ से लेते हैं तो कितना आएगा? सब में चार आएगा, ठीक। तो ना एक्स्ट्रा दिमाग चलता है एग्जाम में। ओहो सर यहाँ से कुछ और आएगा, यहाँ से कुछ क्यों आएगा भाई? क्या माल खरीदने वाला पूछेगा पैसे कहाँ से लिए थे माल बनाने के लिए? नहीं, उसको तो बेचने। तो ईबीआईटी तक चाहे आप पैसा कहीं से भी लो, आपका ईबीआईटी तो चार लाख ही आएगा। तो इसमें दो वर्किंग, पहला वर्किंग नोट बनेगा एस्टिमेटेड ईबीआईटी, वो कितना आया था आपका? चार लाख। पर यहाँ प्रॉपर करते प्रेजेंटेशन के साथ। टारगेट क्या है? ईपीएस क्या होना चाहिए? मैक्सिमम। कभी कभी क्वेश्चन में प्राइस अर्निंग रेशियो दे देता है, तो फिर हम प्राइस निकालते हैं। It means बात समझने की, प्राइस कैसे, प्राइस अर्निंग रेशियो देता था तो प्राइस कैसे निकालते थे याद है? ईपीएस रहता था, इनटू करते थे किससे? प्राइस अर्निंग रेशियो से, तो क्या आ जाता था? एमपीएस। तो यार वेल्थ मैक्सिमाइज होना चाहिए, सबसे बड़ी बात। वेल्थ मैक्सिमाइज समझते हो ना, शेयर होल्डर का फायदा। सबसे पहले वर्किंग नोट नंबर वन करते हैं, ये बना लिया होगा, देखोगे working note number, working note number one. पहला क्या निकालना है हमको? एस्टिमेटेड, एस्टिमेटेड ईबी, ठीक है। कैसे निकाला था भाई चार लाख? अच्छा पहले परसेंटेज निकाल लेते हैं। परसेंटेज को प्यार से क्या बोलेंगे? R O I, return on investment. Return, कुछ फॉर्मूला भी लिखेंगे तो अच्छा लगेगा। E B I T divided by capital employed लिख देते हैं भाई, इंटू हंड्रेड। तो बताओ ई बी I T कितना था? तीन लाख डिवाइडेड बाय कितना? पंद्रह लाख इंटू हंड्रेड, ठीक है। और दूसरा अब निकाल रहे हैं हम एस्टिमेटेड ई बी I T. पहले से कितना है कैपिटल एम्प्लॉयड? पंद्रह लाख इन्वेस्टमेंट है, और कितना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो? पाँच लाख, और इंटू कितना परसेंट कर लेंगे? बीस परसेंट। आंसर कितना जाएगा? चार लाख, ठीक है। अच्छा आप ये एज्यूम किए हो आप लोगों ने क्या किए जरा बताना, ये तो मैं, हाँ उतना ही रिटर्न मिलेगा, पहले जितना है एडिशनल पे भी उतना ही रिटर्न मिलेगा। मैं क्या छेड़छाड़ कर सकता हूँ, कुछ और दे दूँ, पर इंस्टीट्यूट नहीं करता है तो मैं भी क्यों करूँ, ऐसे ही कर देते हैं ट्वेंटी परसेंट।
रिटर्न।
अब यार ईबीआईटी हमको पता है और हमारे पास कितने अल्टरनेटिव है, तीन, तो तीन कॉलम बनाते हैं और ईपीएस निकालने की कोशिश करते हैं, जिसमें ईपीएस ज़्यादा आएगा वो अच्छा। तो तीन कॉलम और एक कॉलम किसका, पर्टिकुलर्स का। हम क्या निकाल रहे हैं, ईपीएस। कितने अल्टरनेटिव्स हैं हमारे पास, तीन, वन टू और थ्री। सबसे पहले लिखेंगे हम एस्टिमेटेड ईबीआईटी, और ये कहाँ से आया, वर्किंग नोट नंबर वन से। कितना कितना, चार लाख, चार लाख, चार लाख। माइनस क्या करोगे, इंटरेस्ट, सोच समझ के, हाँ इंटरेस्ट तो ठीक, अमाउंट सोच समझ के बोलना, ठीक।
साठ हज़ार। अभी जो इंटरेस्ट उसके बाद।
हाँ कितना, साठ हजार।
साठ हज़ार।
अरे यार दिक्कत क्या है कि बीच में भी तो नए भी तो डिबेंचर इश्यू है, तो एक काम करते हैं ना, एक जुगाड़ करते हैं, ओल्ड अलग लिख देते हैं और न्यू का अलग लिख लेते हैं, टेंशन ही खत्म हो जाएगा।
तो वो इसमें नहीं है।
भाई पहले वाले डिबेंचर पे तो हमको ब्याज देना ही पड़ेगा, इस पे पाँच लाख का बारह परसेंट, तो पाँच लाख का बारह परसेंट कितना हो जाएगा, साठ हजार। दूसरे में हाँ डिबेंचर तो इश्यू नहीं कर रहे,
हाँ, एक लाख आठ हज़ार।
सेकंड अल्टरनेटिव में, हाँ मैं सेकंड की बात कर, यहाँ साठ हजार आएगा कि नहीं आएगा, और यहाँ भी साठ हजार आएगा, ठीक है जी।
तेरह परसेंट डिबेंचर।
आ, न्यू में फर्स्ट वाले में नहीं आएगा, आपका कहना था।
Four eight seven five zero. Preference dividend आएगा, आएगा ना प्रेफरेंस? अच्छा बाद में आता है, ठीक ठीक है जी। अब जो नाम है पीबीटी, पर हमारे फाइनेंस में हम इसको ईबीटी बोलते हैं। चार लाख में से साठ हज़ार गया तो तीन लाख चालीस हज़ार। दो इक्यानवे दो सौ पचास तीन चालीस। अभी क्या जाएगा? टैक्स हिंदी बहुत ख़राब है आप लोग की। टैक्स कितना कितना है? तीस परसेंट, एक लाख दो हज़ार, eighty seven three seventy five, और यहाँ भी एक लाख दो हज़ार। ठीक है सर। अब जो आएगा उसका नाम रहेगा earning after tax two lakh thirty eight thousand, दो लाख तीन हज़ार आठ सौ अड़तीस हज़ार। अभी क्या माइनस करना पड़ेगा? प्रेफरेंस डिविडेंड फर्स्ट में नहीं आएगा शायद, सेकंड में भी नहीं आएगा, लास्ट में आएगा। Five hundred. Earning available for, ठीक है, ये अर्निंग्स लिख दो, इंस्टीट्यूट अर्निंग्स ही लिखता है, हम भी क्यों ज़्यादा दिमाग से। अर्निंग्स पहला वाला मैं बता दे रहा हूँ, दूसरा भी मैं बता दे रहा हूँ। दो लाख पाँच सौ जो लिख कर बताओगे कैसे बनेगा? ठीक। अब क्या करना पड़ेगा? Number of shares divided by number of equity shares. यहाँ बच्चों को दिक्कत होती है Capital Structure, ये जो E B I T E P S है ना, नंबर ऑफ शेयर्स निकालना नहीं आता। सर मैंने किस्मत से आपको दे दिया है, वो नंबर ऑफ शेयर्स निकालने के लिए आएगा आपको। पहले में नंबर ऑफ शेयर्स कितना है? फोर्टीन थाउजेंड। ठीक, और तीसरा ईपीएस निकलते डिवाइड करके सेवनटीन, रुक गया सत्रह, ये ज़्यादा सही है, सत्रह, एटीन पॉइंट फाइव क्या लगता है किसमें हमको ज़्यादा शेयर होल्डर को ज़्यादा फ़ायदा था? तो लिखोगे second alternative is the best due to highest EPS. बस ख़त्म चैप्टर, बस है और कुछ नहीं है। <laughs> तो कोर्स ख़त्म ऐसा बोलूँ, ऐसा बोलूँ। <laughs> तो इसमें अगर मैं कहानी लिखवाऊँ तो ऐसे लिखवाऊँगा कि देखो हम वो अल्टरनेटिव सेलेक्ट करेंगे जिसमें ईपीएस मैक्सिमम है, और चलो बनाते हैं ईपीएस का फॉर्मेट। टाइम पास नहीं करवाना चाहता, ये एग्जांपल सफिशिएंट। ठीक, लिख लिया। चलो आओ अब कोई एग्जांपल नहीं, कैपिटल बजटिंग में या कॉस्ट ऑफ बहुत सारे एग्जांपल, अब कोई एग्जांपल नहीं। अब देखते हैं, अब आप लायक हो क्वेश्चन नंबर वन से। पहली बार मैं क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट कर रहा हूँ। पता है ना, ऐसा दिए, देता है ना तो पढ़ने का दिल नहीं करता। काश कोई ऐसा डिजाइन बना कर दे दे हमको जो मैंने बनाया है, तो यार हाँ सर दिख रहा है, ज़रूरत नहीं है वैसे, अगर पढ़ोगे बात समझ में आती है, एक बार पढ़ते हैं। कंपनी अर्न प्रॉफिट थ्री लाख पर एनम। पढ़ना बेटे अच्छे से, दिया क्या है, क्या दिया है? Profit तीन lakh after meeting its interest liability एक लाख बीस हजार। ईबीटी इंटरेस्ट माइनस करने के बाद है, तो सर इसमें हम क्या करेंगे, इंटरेस्ट क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। एक लाख बीस हजार इंटरेस्ट है तो यार इंटरेस्ट किस पे लगता है, डिबेंचर। डिबेंचर का रेट दिया है ट्वेल्व परसेंट, पर उसने अमाउंट नहीं बताया। दस लाख के है, है ना। ओके, टैक्स का रेट कितना है, फिफ्टी परसेंट। और शेयर्स भी है, कितने शेयर्स है, अस्सी हजार शेयर से दस का एक है, तो शेयर कैपिटल पता लग गया आठ लाख, और रिटर्न अर्निंग भी है बारह लाख। तो अभी कैपिटल एम्प्लॉयड में इक्विटी है, डेट है और रिटर्न अर्निंग भी है। जरा बताओगे कैपिटल एम्प्लॉयड कितने का है? तो एक लाख बीस, दस ये और आठ ये और बारह ये, तीस लाख।
अब कंपनी जो है वो एक्सपांसन करना चाहती है, जिसमें कितने की रुपए ज़रूरत है? चार लाख। अब चार लाख अगर हम लगाते हैं, it is anticipated that after expansion the company will able to achieve the same return on investment as it present. वही कहानी है, और नहीं बोलता तो वही लेते, तो भी वही लेते। और पैसों का अरेंजमेंट दो ही अल्टरनेटिव है भाई, या तो आप उधार ले लीजिए कितने परसेंट के हिसाब से, बारह, या तो आप शेयर्स इश्यू कीजिए और शेयर्स एट पार दस रुपए के हिसाब। तो बताइए, बताइए क्या बोले, सिर्फ ईपीएस निकालो भाई, आपका काम है ईपीएस निकालिए। अगर आप एडिशनल डेट से लेते हो या तो शेयर से लेते हो, और जब ईपीएस निकल जाएगा तो आप ज्ञान भी दे दीजिए, क्या चाहते करें हिम्मत से। आओ चलो बनाते हैं। सर कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा? दस नंबर। तो वर्किंग नोट नंबर वन कर ले के पहले, एस्टिमेटेड ईबीआईटी। पहले तो मैं एग्जिस्टिंग ईबीआईटी लिख लूँ क्या? हाँ, कितना था भाई? तीन लाख ये और एक लाख बीस हजार ये, तीन लाख दस एक लाख, कितना आ गया? चार लाख,
बासठ।
चार लाख बीस हजार। ठीक है, इसके बाद आगे क्या करें हम लोग? क्या मेरे नहीं, पहले capital employed, existing capital employed, equity share capital कितने का है भाई? अस्सी हज़ार शेयर्स है और दस का एक है, तो कितना हो गया? आठ लाख। और इसके अलावा डेट भी है, डिबेंचर एक लाख बीस हज़ार है, इंटरेस्ट जो कि है बारह प्रतिशत, दस लाख। और इसके अलावा रिटर्न अर्निंग भी है बारह लाख। तो बताओ कितना इन्वेस्टमेंट हो चुका है अभी तक? तीस लाख।
तो अब आर ओ आई निकाल लेते हैं। कितना कमा रहे हो अभी? चार बीस। कितने पर? तीस लाख पर इंटू हंड्रेड परसेंटेज बोलो। दो परसेंट। ठीक। इस चैप्टर में ना मैं थोड़ा पीछे ही चलता हूँ बच्चे आगे, क्योंकि मुझे कॉपी कटवाने में मज़ा आता है। आगे चलो। एस्टिमेटेड ई बी I T बताओ टोटल कितना लग गया? पहले से तीस लाख लगा है, बोलो हाँ। तीस लाख ये लगा है और लगाने वाले हो कितना? चार लाख। और इस पे कितना कमाओगे? Fourteen percent. Four lakh seventy six thousand. ठीक। चलो इसके आगे चलो। कितने कॉलम आएँगे? तीन। दो अल्टरनेटिव है हमारे पास, वन टू। टारगेट क्या निकालना, तो क्या निकालना है? पी एस। और सबसे पहले आएगा एस्टिमेटेड ई आई टी, जो कि हम ले लेते हैं वर्किंग वन, और ये आया था four lakh seventy six thousand. Lakh seventy six. पहला वाला डेट है ना, डेट, इसको क्या ले लेंगे? इसमें से क्या माइनस करोगे? इंटरेस्ट। ओल्ड वाला तो कर ही देते हैं, जो कि कितना था? एक लाख बीस। और न्यू फोर्टी एट थाउजेंड।
ठीक है, अब जो नाम आएगा उसका नाम रहेगा ई बी टी। तीन लाख आठ हज़ार। ठीक है, अभी क्या जाएगा टैक्स, टैक्स का रेट one lakh fifty four thousand. अब आ जाएगा अर्निंग आफ्टर टैक्स। क्या प्रेफरेंशियल कैपिटल है? नहीं तो यहीं ख़त्म करते, divided by number of shares. पहले में अस्सी हज़ार, मतलब नए शेयर तो इश्यू कर नहीं रहे, अस्सी का अस्सी आ जाएगा। दूसरे में सोच एक लाख पक्का, one point nine two five, one point four eight E P S. सलाह भी दे दो पॉइंट नंबर टू में, debt is better due to higher EPS. बस यही यही चलेगा चैप्टर। होमवर्क है वही वाला जो क्वेश्चन अभी किया था, लिख लेना आंसर 2.610 अल्टरनेटिव 1 का और 1.800 अल्टरनेटिव 2। ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क, ठीक है। 10 नंबर का आया था, 18 मिनट का टाइम होता है आपके लिए। क्वेश्चन नंबर 3 पढ़ेंगे हम लोग, सब वैसे ही मिलेंगे। हाँ, आप चाहो तो मैं दूसरा नया चैप्टर स्टार्ट कर सकता।
Okay, R M steel limited, यहाँ पुराना कुछ नहीं है, यहाँ नया प्लांट की बात हो रही है, तो एग्जिस्टिंग कुछ है नहीं। ठीक, कितने रुपए की ज़रूरत है आपको? दस लाख। क्या क्या अल्टरनेटिव है? एक लाख शेयर्स इश्यू कर सकते, ऑर्डिनरी शेयर्स मतलब इक्विटी, प्यार से बोल, दस रुपए का एक, ठीक। इसके अलावा पचास हजार इक्विटी शेयर्स और पाँच हजार डिबेंचर सौ का एक, और कूपन कितना दे रखा है? आठ परसेंट। और चाहो तो आप पचास हज़ार शेयर्स इश्यू कर दो, पाँच हज़ार प्रेफरेंस शेयर इश्यू कर दो, सौ का एक, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, सॉरी डिविडेंड का रेट कितना है? आठ परसेंट। अब क्योंकि ईबीआईटी नहीं दिए तो बोल रहा चलो ना यार मन से लेते, ईबीआईटी अगर बीस हो तो, अगर ईबीआईटी चालीस हो तो, अगर ईबीआईटी अस्सी हो तो, अगर ईबीआईटी एक बीस हो तो, ये कितने अल्टरनेटिव? दो। कितने? दो, दो की तीन, तीन, तो इसमें भी तीन, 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 तो बस ईपीएस निकालना है। और इसमें कौन सा अल्टरनेटिव अच्छा, इसमें कौन सा, इसमें कौन सा, इसमें कौन सा, इसमें कौन सा। एक्चुअल में ये क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने पता नहीं क्यों दिया, हालांकि ये क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअल है, सोचना। अब भूल जाओ प्रेफरेंस शेयर में एक बात सिंपल सी बात, अगर कम कमाई हो रही है, अभी अनुमान है कि यार कम ज़्यादा नहीं कमा पाएंगे, तो कौन सा अल्टरनेटिव है? अगर आप ज़्यादा नहीं कमा पाओगे उधार मत लो भाई, उधार मत लेना। अगर ज़्यादा कमा सकते हो तो उधार लो, क्यों? क्योंकि उनको तो उतना ही देना पड़ेगा, फिक्स देना पड़ेगा ना। ये करवाऊंगा मैं, एक आएगा E B I T E P S indifference level, वहाँ डिटेल में कॉन्सेप्ट करूँ। सर इस ये क्या करे, हाँ कैसे बनाओगे क्वेश्चन? देखो पहले शेयर्स बीस बीस हज़ार से पूरा कैसे करोगे, एक एक कर लेते, पहले बीस हज़ार ले लेते, तीन से ईपीएस, फिर चालीस हज़ार तीन ईपीएस, फिर अस्सी हज़ार तीन, और हर एक में डिसीजन देते जाना कॉन्सेप्ट। चलो मजा आएगा होमवर्क। इसमें कुछ करने के लिए है नहीं, अगर आप चाहो तो कर लेंगे, क्लास ओवर हो जाएगी, इतने टाइम में तो हो गया, आधा घंटा तो हो गया। सर अच्छा क्वेश्चन कराओ, ये मिला अच्छा, और मैं देखना चाहता हूँ कितना दिमाग चला। अच्छा क्वेश्चन है, सोच समझ के। राज लिमिटेड जो है थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बाईस का आउटपुट कितना दे रखा है? एक लाख। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सेलिंग प्राइस है चालीस, वेरिएबल कॉस्ट है चालीस। अब ये बताओ अभी कितना कमा रहे?
फिर क्वेश्चन कैसे स्टार्ट हो, क्या नीचे पढ़ेंगे? हाँ, वैसे यहाँ का कोई कुछ और जुगाड़ लगा सकता है क्या, एस्टिमेटेड ईबीआईटी वगैरह का? चलो खैर, खैर मैं परेशान नहीं करना चाहता, मिसप्रिंट है यहाँ बीस रुपये। ठीक, मैं, मैं, मैं आपको बता रहा हूँ। देखो बैलेंस शीट देखा है, अब इधर लिखा रहता है डिबेंचर्स वगैरह लायबिलिटी साइड, और एसेट में क्या लिखा, एसेट में प्ला-, फिक्स एसेट्स वगैरह। अब डिबेंचर जो थे मोर्टगेज थे, अगर मैं कहूँ डिबेंचर जो थे या प्रेफरेंस शेयर क्यूमुलेटिव था, तो प्रेफरेंस शेयर इधर क्यूमुलेटिव लिखा होना चाहिए था, वो क्यूमुलेटिव इधर छप गया, तो लिखा था क्यूमुलेटिव प्लांट आ गया ऐसा। मैंने कहा बच्चों जरा देख क्या होता होगा, भाई सबने बता दिया कि सर ये होता होगा, अरे वो गलत छपा है, कहाँ होता होगा, मतलब हर चीज का जवाब है आपके पास, दो पेज लिख दोगे आप इस पे। <laughs> क्यूमुलेटिव प्लांट लिया तो बीस रुपए ही हो गया। ठीक है सर, फिक्स कॉस्ट एक लाख रुपए, अब, अब हो जाएगा, ईबीआईटी निकल जाएगा।
ईबीआईटी दस लाख।
Capital Structure दे रखा है थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बाईस का, मतलब अभी का capital structure, equity share capital है, ठीक है, रिजर्व है, करंट लायबिलिटी है कितना, तीस lakh. Current liability capital structure, कोई बात नहीं, आगे बढ़ रहे हैं हम लोग। Raj limited, Raj limited has decided to undertake expansion करना चाहते हैं और कितना रुपया लगाना चाहते हैं, बीस lakh. Company expect increase in output, output कितने परसेंट से बढ़ जाएगा, पचास परसेंट, मतलब जो एक लाख है, सॉरी यूनिट्स कितना है, एक लाख है, वो कितना हो जाएगा, एक लाख पचास हजार यूनिट्स। फिक्स कॉस्ट भी इंक्रीज हो जाएगा कितने रुपए से, पाँच लाख से, तो फिक्स एसेट फिक्स कॉस्ट पंद्रह लाख हो जाएगा। Variable cost per unit decrease हो जाएगी पंद्रह परसेंट से, तो वेरिएबल कॉस्ट जो दिख रहा है ना बीस रुपए, उसको पंद्रह परसेंट से डिक्रीज कर देना। इसके अलावा additional output can be sold at existing selling price, ठीक है, without any adverse impact on the market. Okay, आगे बढ़े। हाँ क्वेश्चन तो अब, अब आया ना, <laughs> अभी तक तो टाइम पास चल रहा था। अल्टरनेटिव्स भी दे रखा है, डेट और डेट पाँच लाख तक, पाँच लाख बैलेंस इक्विटी। टोटल हमको कितना चाहिए था जरा बताओ, बीस लाख चाहिए था ना, ऐसा कहाँ लिखा है?
बीस लाख।
तो जो 20 लाख रुपए चाहिए था उसमें से 5 लाख डेट और 15 लाख इक्विटी। दूसरा अल्टरनेटिव 10 10, तीसरा 14 और 6। करंट मार्केट प्राइस 200 और शेयर कितने में इश्यू होगा? 200। फेस वैल्यू पे नहीं, जो मार्केट प्राइस है उसी पर, या तो इश्यू प्राइस देते। अब सर डेट हम अगर लेंगे तो डेट का रेट ऑफ इंटरेस्ट 5 लाख तक 10%, 5 लाख से ऊपर 10 लाख तक 15% और 10 लाख से ऊपर 20%। और बस सिंपल पूछा है कि कौन सा अल्टरनेटिव अच्छा है। अब बच्चे ना मालूम है क्या सोचे, सब कुछ भूल गए, बोले यार छोड़ो ये क्या चक्कर है, करंट क्या करना है उससे, खैर उसका करना ही क्या है हमको, हमको किस काम आता है ये सब कैपिटल एम्प्लॉयड बताओगे किस काम आएगा ये कैपिटल? आरओआई, आरओआई निकालना ही नहीं है। वो बोलता भैया आप सेल्स से स्टार्ट करो, सेल्स कितने का होगा, हमें तो इस जनरली हम ऐसे निकालते थे, पर यहाँ उसने कुछ और बोला, बोले एस्टिमेटेड सेल्स निकालिए, उसमें से वेरिएबल कॉस्ट माइनस कीजिए, उसमें से फिक्स कॉस्ट माइनस कीजिए, और वो आएगा एस्टिमेटेड, और वो लेना है आपको, ठीक है। तो इसकी तो जरूरत ही नहीं पड़ी। अब बच्चे इसी में घुसे और पेपर में मतलब पेन रुक गए, करे तो क्या करे करंट लायबिलिटी का, उसे जानबूझ के दिया, जानबूझ के दिया। मैं तो अभी टेस्ट लूंगा। और आंसर शीट भी रहेगी सामने, मजा आएगा। चलो निकाले, सबसे पहला काम क्या है, एस्टिमेटेड ईबीआईटी। सर सबसे पहले लिखेंगे हम लोग सेल्स, या एस्टिमेटेड सेल्स, मतलब सेल्स लिखो। अ, कितना कितना यूनिट्स, 1,50,000, कैसे आया पता है ना। और सेलिंग प्राइस कितना है, 40, 60 लाख। माइनस क्या करोगे, वेरिएबल कॉस्ट एक यूनिट कितने का, वैसे तो 1,50,000 यूनिट्स हैं, 20 रुपए में से कितना परसेंट कम करना है, 15% कम कर देना, पच्चीस लाख पचास। और फिक्स कॉस्ट भी है, पहले से फिक्स कॉस्ट कितना है, 10 लाख।
बस पाँच लाख, पंद्रह लाख। अब जो है उसका नाम क्या रहेगा? ई बी आई टी या यही एस्टिमेटेड ई बी आई टी। उन्नीस लाख पचास हज़ार। इसमें से क्या माइनस करोगे? अभी कुछ मत कर देना, अल्टरनेटिव बनेगा अब सोचेंगे। और कितना अल्टरनेटिव है? तीन है। ऐसा ऐसा या ऐसा ऐसा, वो सब है इसमें, तो इंटरेस्ट इंटरेस्ट मजा आएगा क्वेश्चन। चलो बनाते तीन अल्टरनेटिव। क्या लगता है संभाल लोगे क्वेश्चन को? पक्का हो जाए चैलेंज? नहीं सीरियसली अगर बना लिया ना कसम से लॉटरी लग जाएगी यार, अगर ये क्वेश्चन बना लेते। मैं आपको टाइम दे रहा हूँ। चलो ये तो लिखिए, अल्टरनेटिव वन, चलो या इसके बाद तो बना लोगे। अगर मैं कहूँ आंसर की बात, तो पहले का आंसर ईपीएस कितना आ रहा है? Ten point ten point six zero नहीं आ रहा है आपका, कोई बात नहीं, मैं बता रहा हूँ sir. Ten point four three, ten point one six one seven इसमें दिया है, ठीक है। तो गलती एक मुझे जो दिखी, दो गलती दिखी, दो गलती। एक गलती आपकी दिखी, क्या दिखी है मुझे कि पुराने शेयर्स को भूल गए थे, और एक गलती ये दिखी कि डिवाइडेड बाय दस से किया था, डिवाइडेड बाय दो सौ रुपये से होना चाहिए ये। और ऐसा नहीं है कि ये गलती हम ही से होती है, मैं खुद जानता हूँ कि 99% ये गलती होती है, मैंने पहले ही बोला था नंबर। ओके, एक बार मुझे कॉपी दे दो तो एक बार मैं बोल देता हूँ, तो मिलाते हुए चल देते हैं। एस्टिमेटेड ईबीआईटी उन्नीस लाख पचास हज़ार है, इंटरेस्ट में पहला है पचास हज़ार, फिर है एक लाख पच्चीस हज़ार और दो लाख पाँच हज़ार। तो फिर ईबीटी आ गया एक लाख सॉरी उन्नीस लाख, अठारह लाख पच्चीस हज़ार और सत्रह लाख पैंतालीस हज़ार। टैक्स है
सात लाख साठ हजार।
तीस परसेंट लिया है क्या?
थर्टी परसेंट
ठीक, टैक्स में गड़बड़ कर दिया, फिर तो निकाल ही लोगे, फिर कोई दिक्कत नहीं, बस नंबर ऑफ शेयर्स पे फोकस करना। नहीं टैक्स में कैसे गलती हो सकती है, मुझे समझ में नहीं। टैक्स दिया नहीं, गलती मेरी है, मैंने क्वेश्चन नंबर थ्री पढ़ा लेकिन किया नहीं, उसमें फिफ्टी परसेंट लिखा था, तो क्वेश्चन नंबर फोर कर लिया जस्ट उसके बाद, इसलिए वो ऐसा लग रहा है कि चलो मतलब बना सकते। खैर पूरा क्वेश्चन तो लगभग मैंने ही बताया था आपको इसमें, मतलब ये तो मैंने ही निकाला था ना यार। हाँ अभी अभी देखते हैं, चलो क्वेश्चन नंबर फाइव, इसका भी मेरे पास आंसर है, पर but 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 question number five कितने नंबर का क्वेश्चन है? पाँच नंबर का। आराम से पहले मैं पढ़ लेते हैं हम लोग और फिर देखना कि खुद से बनेगा, और बनेगा तो फिर मैं दूँगा आपको टाइम, ठीक। कितने रुपए की ज़रूरत है? पचास लाख। और न्यू प्रोजेक्ट लिखा है, मतलब समझ रहे हो न्यू प्रोजेक्ट का मतलब पहले का कुछ नहीं, ठीक। और इससे ईबीआईटी कितना आएगा? दस लाख। और ये एक्सपेक्टेड शब्द दिया हुआ है, thank God. और आपके पास का टारगेट क्या है कंपनी का कि ईपीएस मैक्सिमम होना चाहिए। दो अल्टरनेटिव्स है, डेट पाँच लाख और बीस लाख। मैं बहुत ज़्यादा मदद नहीं करने वाला हूँ। And the balance in each case by issuing equity shares. और शेयर्स कितने में इश्यू होगा? तीन सौ। But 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 is is expected to decline कितना हो जाएगा? दो सौ पचास अगर बोरो होता है बीस लाख से ऊपर।
डेट अगर
डेट बढ़ेगा तो शेयर का, डेट के बढ़ने से शेयर का प्राइस गिरता है। तो बोले अगर डेट बीस लाख से ज्यादा होगा तो शेयर प्राइस घट के कितना हो जाएगा? दो सौ पचास। तो वो आपको बेवकूफ समझ रहा है और आप नहीं हो, ठीक है। <laughs> पाँच लाख तक कितने परसेंट के हिसाब से उधार लोगे? बारह। और पाँच लाख से ऊपर दस परसेंट। टैक्स का रेट कितना है? पच्चीस परसेंट। बताइए कौन सा अल्टरनेटिव अच्छा है? होमवर्क दूं कि यहाँ बना रहा है? बना लो तो चलो। पाँच नहीं, होमवर्क कम से कम दूंगा। तो एक मिनट हमको किस में लग गया? क्वेश्चन पढ़ने में, ठीक।
तो सर कितना टाइम दे रहे हैं? आठ मिनट, पाँच मिनट तो ऐसे ही खर्च हो चुका। ठीक, चलो बस इसको हटा देता हूँ। क्वेश्चन आपके बुक में है, ऐसा नहीं लग रहा? इस क्वेश्चन में पहले का इक्विटी दिख नहीं रहा है, तो उसको भर ध्यान से देख। मेरा एक ही टारगेट है आपको डिस्टर्ब करना। एक मिनट हो चुका है, आंसर मेरे पास में है, है। ठीक है।
मेरा सर।
आपका भी सही नहीं, मुझे सही आंसर चाहिए, सही। इसमें क्या लिखा है बता दूँ क्या आंसर में सभी को? ओके, एक मिनट का टाइम दिया, वैसे तो अभी टाइम है तीन मिनट का। ऐसा लिखा है, हाँ, वो किसी ने भी नहीं लिखा।
मैं लिखने वाली थी सर,
अरे सर।
हाँ, उस पे नंबर है ना।
उसमें मैं ये टोक
ईपीएस का आंसर आ रहा फोर्टी सेवन और फिफ्टी नाइन पॉइंट टू फाइव, और लिख देना कि सेकंड अल्टरनेटिव अच्छा है। तीन सौ ही तो पढ़ा था, बीस लाख से तो ऊपर डेट है।
तो बीस लाख से ज्यादा जब
उसने कहा कि बीस लाख से ऊपर होगा तो, तो यही तो बोला कि उसने आपको पागल समझा दो सौ पचास रुपया, तो हमको कोई मतलब है नहीं है दो सौ पचास।
मार दूँगी देखो।
फाइनल आंसर है इसका फोर्टी सेवन फिफ्टी नाइन पॉइंट अल्टरनेट। अभी तो पिक्चर चालू हुई है, बस दस मिनट में, अभी तो फिफ्टी टू मिनट्स हुए हैं ना। ओके, क्या ये क्वेश्चन देखा देखा लग रहा है?
हाँ थोड़ा सा अलग है। Homework, question number six homework, इसमें कोई भी करेक्शन नहीं है। का आंसर अभी तो मेरे पास नहीं है। एक और क्वेश्चन बनाएँगे, क्वेश्चन नंबर सेवन, उसके बाद ब्रेक ले लेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन हम साथ में बनाएँगे, आप नहीं बना पाओगे। क्वेश्चन नंबर सेवन पढ़ते हैं। ABC limited provides you the following information. EBIT दिया है दो लाख अस्सी हज़ार, इंटरेस्ट माइनस किया है चालीस हज़ार और रेट है टेन परसेंट। क्या पहले से डिबेंचर है? चार लाख के, चालीस हज़ार डिवाइडेड बाय दस परसेंट। ईबीटी दिया है, फिर टैक्स का रेट दिया है, तो ये आ गया हमारा earning after tax. Number of shares तीस हज़ार है, तो डिवाइड करने से क्या आ गया ईपीएस। ईपीएस कितना आ गया? चार। प्राइस अर्निंग रेशियो टेन दिया हुआ है पहले से, तो अगर ईपीएस को प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई करोगे तो एमपीएस आ जाता है। ठीक है, अभी हम स्टेटमेंट पढ़ रहे हैं। कंपनी के पास पहले से अनडिस्ट्रीब्यूटेड रिजर्व कितने के हैं? सात लाख, वो कैपिटल एम्प्लॉयड के काम आएगा। कंपनी को और कितने रुपए की जरूरत है? चार lakh. This investment is expected to earn the same rate as fund already invested. समझ में आ गया आपके। बस एक दिक्कत है ये, you are inform that debt equity ratio, debt equity ratio का formula debt divided by debt plus equity, आपके हिसाब से फॉर्मूला नहीं चलेगा। ठीक है, अगर थर्टी टू परसेंट से ज़्यादा होगा तो सर वो तो निकालना पड़ेगा, सोचेंगे। अब देखो, अब टाइम खत्म हो। अगर डेट इक्विटी रेशियो थर्टी टू परसेंट से ज़्यादा होगा तो प्राइस अर्निंग रेशियो घट के कितना हो जाएगा? आठ। ठीक है, और इंटरेस्ट रेट कितना हो जाएगा? बढ़ के कितना हो जाएगा? बारह परसेंट। और आपको क्या निकालना? आपको प्राइस निकालना, एस्टिमेटेड प्राइस। और प्राइस कैसे निकलता है? ईपीएस इंटू पीई रेशियो। उसके लिए ईपीएस निकालना पड़ेगा उसी स्टेटमेंट से, और ईपीएस के लिए ईबीआईटी निकालना पड़ेगा। चलो काम करें। अगर आप पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से करते हैं? डेट से। और एक बात का विशेष ध्यान रखना कि शेयर जो इश्यू हो गए वो कितने के हिसाब से हो गए? चालीस के हिसाब से। ये क्वेश्चन सीए फाइनल में भी आया था। क्या सीए फाइनल में ये चैप्टर है? नहीं, पर कभी-कभी वो क्या करता है, इंटर का कोई क्वेश्चन उठाकर डाल देता है, बोले इंटर पढ़े कि नहीं एक बार चेक कर। <laughs> ठीक है।
हाँ पता नहीं आपका अटेम्प्ट में। तो पहले काम क्या करें हम लोग, एस्टिमेटेड ईबीआईटी। चलो एस्टिमेटेड ईबीआईटी करते हैं, वर्किंग नोट नंबर वन, साथ साथ बनाएँगे क्वेश्चन। एस्टिमेटेड ईबीआईटी, तो सबसे पहले हमको चाहिए existing capital employed, existing capital employed. बताओ क्या कंपनी में पहले से शेयर कैपिटल है, कितना, कैसे पता, तीस हजार इंटू दस, तीन लाख। और क्या डिबेंचर्स भी है, यस, चालीस हजार डिवाइडेड बाय दस प्रतिशत, आ गया चार लाख। हाँ रिटर्न अर्निंग भी है, वो कितने का है, सात लाख। बस इतना ही तो है। टोटल कितना हो गया, चौदह लाख। कैपिटल एम्प्लॉयड, तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट निकल सकता है। कितना कमा रहे हो, दो अस्सी, कितने पे, चौदह लाख इंटू हंड्रेड, ट्वेंटी परसेंट। तो अब क्या निकाल लेंगे, एस्टिमेटेड ईबीआईटी। सर हम आपसे आगे आगे जा सकते हैं कि जाओ, एस्टिमेटेड ईबीआईटी पहले से कितना था यार कैपिटल एम्प्लॉयड, चौदह लाख, और कितने पैसों का अरेंजमेंट हो रहा है, चार लाख। इन दोनों पे मिलाकर कितना कमाएँगे, ट्वेंटी परसेंट, तो कितना आ गया, तीन लाख साठ। बस अब हम अपनी वाली टेबल बना लेते हैं। कितने अल्टरनेटिव्स हैं हमारे, दो, यहाँ तक हो चुका ना, तीन साठ।
ऊपर क्या लिखोगे सर? वो तो हम लिखते नहीं है, प्रोबेबल प्राइस निकालना है। पहला अल्टरनेटिव कौन सा है? डेट की इक्विटी, डेट। दूसरा है ओके, और क्या करेंगे? एस्टिमेटेड पीआईटी। ये आया वर्किंग नोट नंबर वन, कितना था भाई? तीन साठ, अभी आएगा तीन साठ हज़ार। माइनस क्या करोगे? इंटरेस्ट पहले किस पे ले लेंगे? ओल्ड चालीस हज़ार और ये चालीस। अब क्या करोगे? न्यू फोर्टी एट, कैसे पता? बारह परसेंट पे। ये कैसे पता कि बारह ही परसेंट पे करना है? अच्छा लिखा है क्या? पर उसके पहले भी तो कुछ लिखा है। अगर डेट इक्विटी रेशियो बत्तीस परसेंट से ऊपर होगा तो प्राइस अर्निंग रेशियो आठ होगा और नया इंटरेस्ट रेट बारह परसेंट होगा, नहीं तो दस परसेंट ही होगा। तो आप सीधा बारह लिखोगे तो कट भी हो सकता है। आओ डेट इक्विटी रेशियो निकालते हैं। हाँ दिखाना पड़ेगा ना बच्चे। अच्छा चलो तो डेट इक्विटी रेशियो निकालते हैं। क्या निकाल रहे हैं हम? डेट इक्विटी रेशियो तो अल्टरनेटिव में डेट, अगर पैसा डेट से उठाते हैं, अगर पैसा हम किससे उठ-, तो बताओ डेट कितना हो जाएगा यहाँ टोटल? पहले से कितना था डेट? चार लाख प्लस चार लाख, तो टोटल कितना हो गया? आठ लाख। और यहाँ डेट कितने का है? चार लाख का ही रहेगा। सर इधर वाला चेक ही क्यों कर रहे हो?
बोला क्यों नहीं?
गिर जाएगा ना पी रेशियो।
हाँ,
हाँ पी रेशो। और दूसरा क्या है? इक्विटी। इक्विटी कितने का है? मुझे लगा कि दस लाख। रिटर्न अर्निंग इक्विटी का हिस्सा होता है, रिटर्न अर्निंग इक्विटी का हिस्सा होता है। ये कितना? फोर्टीन लाख। तो सर टोटल बाद में कर लेंगे, अब हम निकाल रहे हैं debt divided by debt plus equity. Formula ये दिया हुआ है, तो इसको चैलेंज मत कर देना, पता लगा लिख कर आ गया कि नहीं गलत है फॉर्मूला एग्जाम में, नहीं वो कहेगा ठीक है अगले अटेम्प्ट में हम सही करके पहुंचाएँगे। <laughs> तो आठ लाख ऊपर, नीचे कितना जाएगा? अठारह लाख इंटू हंड्रेड परसेंटेज, तो ये तो बढ़ गया। और ये इसका तो कोई चक्कर नहीं है, कितना? ठीक है, तो हेंस रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ कितना जाएगा? ट्वेल्व परसेंट, और यहाँ तो एप्लीकेबल ही नहीं है। और प्राइस अर्निंग रेशो यहाँ कितना जाएगा? आठ, और इधर कितना रहेगा? दस का दस ही रहेगा। लास्ट में ज़रूरत पड़ेगी इसकी। तो वापस आ जाए जहाँ से चले थे, हो गया। तो टेन परसेंट आएगा यार, आपने तो पहले ही निकाल लिया था यार। ट्वेल्व परसेंट, ट्वेल्व परसेंट तो कितना आ गया? फोर्टी एट थाउजेंड। हाँ लेकिन सही था। <laughs> और नाइन्टी नाइन परसेंट में सही ही रहेगा, दो परसेंट में धोखा हो जाता। ईबीटी दो लाख बहत्तर हज़ार, थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड। अभी आ जाएगा टैक्स, टैक्स का रेट पक्का ना? पता लगा लास्ट क्वेश्चन में फिफ्टी ले लिया, fifty, one lakh thirty six thousand, एक लाख साठ हज़ार। अब आ गया हमारा अर्निंग आफ्टर टैक्स।
एक लाख छत्तीस हज़ार और एक लाख साठ हज़ार। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है क्या? नहीं। बच्चों से सिर्फ यहाँ गलती होती, इसी को सोच समझ के बोलना। पहला वाला तो चलो मैं बता देता हूँ, पहले में नंबर ऑफ शेयर्स आए तीस हज़ार, वाह सही है। दूसरे में नंबर ऑफ शेयर्स निकालने में दिक्कत होती है, तो सर तीस हज़ार तो पहले से था, प्लस और कितने पैसों का अरेंजमेंट किया हमने, चार लाख। और शेयर्स कितने में इश्यू किया, दिया है ना यार, चालीस दिया है नीचे, चालीस, तो टोटल चालीस हज़ार शेयर्स। तो यहाँ क्या आ गया हमारा EPS four point five three और फोर इंटू क्या करोगे, पी रेशो। सर यहीं से क्वेश्चन छोड़ के आ जाए तो हो जाता है जल्दी जल्दी में, मत कर देना। डेट पे कितना था आठ और यहाँ कितना था दस, तो अब क्या जाएगा एमपीएस। अगर प्राइस अर्निंग रेशो दिया है तो आपको आगे बढ़ना ही पड़ेगा। तो बोलो कितना आ गया, थर्टी टू फोर और फोर्टी। अगर ईपीएस के हिसाब से डिसीजन लेकर आ जाते तो खेल खत्म हो गया था। कौन सा अच्छा, ईपीएस, ईपीएस के हिसाब से, तो यहाँ तो खेल खत्म हो गया था। तो जब भी प्राइस अर्निंग रेशो दिया रहेगा आपको एमपीएस निकालना पड़ेगा। आंसर क्या आएगा फोर्टी, मतलब कौन सा अच्छा है, सेकंड अल्टरनेटिव। अच्छा क्वेश्चन था ये, इसमें डेट इक्विटी रेशो वगैरह सब चेक करवाया आपसे कि डेट लेने से काम नहीं चलेगा, डेट लोगे तो शेयर का प्राइस भी गिरेगा। ठीक है जी, ब्रेक ले लें। हाँ सर ब्रेक ले ले। और कितने बजे मिलेंगे हम लोग? Question number eight, question number eight M T P का। सर ये हर क्वेश्चन हमको देखा देखा लगेगा कि हाँ जी, एक बार पढ़ लेते। नहीं वही तो है, बस आधा कर दिया है। पिछला क्वेश्चन किया था ना आपने, कितना था पचास लाख, इसमें कितना कर दिया पच्चीस लाख। तो दो सौ पचास को एक सौ, यहाँ तीन सौ को दो सौ पचास किया, यहाँ दो सौ पचास को एक सौ पच्चीस कर दिया। तो सीधा बोलो ना होमवर्क, होमवर्क इसका आंसर प्लीज। अच्छा अब बना किस में रहा है, होमवर्क कॉपी की क्लास? ये बनता ही होमवर्क कॉपी का है, ठीक।
क्वेश्चन नंबर नाइन भी देखा देखा लग रहा है क्या? मतलब आप क्या कहना चाह रहे हो मेरी समझ में आ गया। होमवर्क चलो कट कर दो, खुश कट, कितनी खुशी मिली। हाँ ये तो सेम क्वेश्चन। अब सीधा पहुँच जाओ क्वेश्चन, क्योंकि इधर तो इंडिफरेंस आ गया ना यार, पर इसके क्वेश्चन बाद में डले हुए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू पे आइए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू। और ये जो क्वेश्चन है ना आपका एएफएम का क्वेश्चन, सॉरी फाइनेंशियल मैनेजमेंट का मॉड्यूल, और इलस्ट्रेशन नंबर है ट्वेल्व, इलस्ट्रेशन नंबर तो करने का बनता है बिल्कुल। कितने कैपिटल है पहले का, सौ लाख, जिसमें से दस लाख इक्विटी शेयर्स है, दस का एक है, ठीक है। Currently it is earning pre tax profit साठ लाख ईबीटी, प्रश्न माइनस हुआ है कि नहीं? तो ईबीआईटी अगर डेट नहीं है तो जो ईबीटी है वही ईबीआईटी है, तो उसको ईबीआईटी बोलोगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। सर इसको ईबीआईटी बोलेंगे। और अभी जो है लिस्टेड है कंपनी और शेयर का प्राइस पचास रुपये से अस्सी रुपये तक हो सकता है। तो management want to diversify production and approve project, और कितना रुपया लगा रहे हो प्रोजेक्ट में? पचास लाख, जो कि प्री टैक्स इनकम कितना हो जाएगा? चालीस लाख। मतलब एस्टिमेटेड ईबीआईटी कितना आएगा? चालीस ये और साठ ये, एक करोड़। बात समझ में आने सर ये तो हम साठ लाख रुपए कमा ही रहे हैं और साथ में चालीस लाख रुपए ये भी तो कमाएँगे, है ना। यहाँ कोई परसेंटेज का चक्कर नहीं है। उसने कहा कि यार एक्स्ट्रा कितना कमाएँगे। प्री टैक्स इनकम लिखा है, इसमें भी प्री टैक्स इनकम लिखा है, तो बात ईबीआईटी का मानना पड़ेगा, हमारे पास कोई और दूसरा ऑप्शन नहीं है। अगर आप इसको पीबीटी मानते हो तो फिर तो बहुत बड़ा खेल हो जाएगा, ठीक है। To raise this additional capital the following options are under consideration. पहला है कि आप इक्विटी शेयर इश्यू कीजिए, फेस वैल्यू कितना है दस, कितने रुपए में? पंद्रह में कि पंद्रह रुपए प्रीमियम।
पंद्रह रुपये, फिर से, फिर से पढ़ूं, फेस वैल्यू दस can be sold at a premium of rupees fifteen, तो पंद्रह रुपये क्या है प्रीमियम, मतलब पच्चीस रुपये में इश्यू हो। दूसरा sixteen percent non convertible debenture सौ का एक इंटायर अमाउंट के लिए, दूसरा आप डेट से, और तीसरा आप पच्चीस लाख का इक्विटी चाहिए आपको और बा-, बचा हुआ का डेट सोलह परसेंट इंटरेस्ट बस, क्योंकि डेट बढ़ेगा तो क्या आपका शेयर का प्राइस कम हो जाए, अ, डेट बढ़ेगा शेयर का प्राइस डाउन होगा, पर बोले वो आप चिंता मत करो, शेयर कितने में इश्यू करोगे, at a premium of rupees चालीस। You are required to advise the management as to additional capital can be keeping the mind that maximum EPS maximum होना चाहिए, मतलब सिर्फ ईपीएस निकालना है आपको, और टैक्स का रेट कितना है फिफ्टी परसेंट, और आंसर है फोर पॉइंट वन सेवन। और मैंने कहा करने का बनता है ये क्वेश्चन, ठीक। एसी का रिमोट कौन कंट्रोल कर रहा है? अच्छा हाँ, यहाँ जो इस रो में बैठे हैं ना, उनको समझ में आता है कि क्या है। तो चलो बनाए क्वेश्चन, देखते कौन पहले बनाता, मैं या आप। तो पहला काम क्या करना पड़ेगा हमको, ईबीआईटी, वो तो दिया है। हाँ, कुछ कहना चाहते हो यार? एस्टिमेटेड ईबीआईटी प्लस करके दिखा देना, टेबल ही बनाओ ना सीधा, क्यों टेंशन ले। अच्छा सब टेबल भी बनाना स्टार्ट कर दिया, ओ वाह, ठीक है ना, बढ़ो आगे, मैं भी देखूँ। <laughs> पीछे तो नहीं आना पड़ा। कितने अल्टरनेटिव्स हैं हमारे पास? रुपीज इन लैक्स में कर रहे हो ना, पूरा जीरो लगा तो जैसे अब हमें क्या निकालना है, ईपीएस वन थ्री, एस्टिमेटेड ईबीआईटी कितना आया था यार दोनों मिलाकर? सौ लाख। वैसे रुपीज़ इन लैक्स में भी कर सकते थे। ठीक है, माइनस क्या होगा? पहले का कुछ है क्या? पक्का? शेयर सी पहले का इंटरेस्ट किसी में नहीं है, नहीं ओल्ड में तो किसी पे नहीं आएगा, और न्यू पे आएगा। किसमें डेट आ रहा है? सेकंड में से कितना? थर्ड में भी है क्या? तो पहला वाला बताओ, आठ लाख, आगे पच्चीस लाख है शायद, पच्चीस लाख का चार लाख। अब जो आ गया उसका नाम रहा ईबीटी, सौ लाख, ninety two lakhs, ninety six lakhs. Tax का रेट कितना है? पचास परसेंट, पचास लाख, फोर्टी सिक्स लैक्स। आगे आंसर आ गया। अब आ जाएगा अर्निंग आफ्टर टैक्स। मुश्किल मुश्किल क्वेश्चन मैं करवा दे रहा हूँ, टेंशन मत। पचास लाख, चालीस लाख, एट लैक्स डिवाइडेड बाय, ये भर ध्यान से करना यार, पक्का विश्वास पे लिख रहा हूँ। बारह लाख। हाँ सर पता कैसे लग गए? चीटिंग है यार। दस लाख और दस लाख पचास। P S four point one seven, four point six zero, four point five seven. कौन सा अच्छा लिख लेना।
इससे आसान चैप्टर है डिविडेंड और इससे भी आसान है लेवरेज, सबसे आसान है लेवरेज। हो गए। ये तो रिपीट लग रहा है। क्वेश्चन नंबर 43, ये एएफएम का है और इलस्ट्रेशन नंबर है 13। एएफएम मतलब एफएम, समझ जाया करो। ये वाला क्वेश्चन देखा देखा लग रहा है, तो दोनों में से कोई एक कट कर दो। आंसर भी दिया उसमें, आंसर नहीं दिया है। कौन सा क्वेश्चन अभी मैंने होमवर्क दिया था ना,
एट्थ वाला।
याद करो। मैंने 150 और 125,
एट्थ है।
कोई भी एक क्वेश्चन कैंसिल कर दीजिए सर, इसको भी कैंसिल कर देंगे कि चल जाएगा, चल जाएगा। चलो ये भी आपका वजन थोड़ा हल्का हो। क्वेश्चन नंबर कौन सा है? 47, ठीक है। प्रॉफिट दिया है 3 लाख आफ्टर मीटिंग। ओहो, ये शब्द सुना सुना है ना, बट क्या है आपका एफ जो फाइनल मॉड्यूल है ना, उसका कोई क्वेश्चन बाकी नहीं रहना चाहिए ना, इसलिए कॉपी किया, ऑलरेडी कवर। अब ये इसको सेम कोई नहीं बोलेगा। क्वेश्चन नंबर 49, नहीं ये बन ही नहीं सकता क्योंकि ये कॉन्सेप्ट मैंने करवाया नहीं, इनडिफरेंस लेवल अभी नहीं करवाया हूँ, तो अब इसको काट मत देना इसको। क्वेश्चन नंबर 51, हाँ ये क्वेश्चन है, बहुत हवा में बात हो रही थी, अब करते देखा थीटा लिमिटेड, एबीआईडी दिया है भाई 23 लाख। ऐसे क्वेश्चन बनाओ तो मजा आएगा। डिबेंचर है 80 और लॉन्ग टर्म लोन है 220, मतलब दो टाइप का लोन हो गया आपके पास। टोटल है 3 लाख, तो 23 में से 3 गया 20, 20 का टैक्स हो गया। ओहो, टैक्स का रेट नहीं दिया पर 50%, 10 लाख आ गया। अर्निंग आफ्टर टैक्स दिया 10 लाख, नंबर ऑफ शेयर्स हो गया 5 लाख, तो ईपीएस आ गया। और मार्केट तो सब प्राइस अर्निंग रेशियो तो हमको पता लग गया।
कंपनी के पास पहले से रिजर्व कितना है? बीस लाख। और कितने रुपए की जरूरत है? तीस लाख। अब लाइन इंपॉर्टेंट है, यहाँ संभाल लिए तो मजा आ जाएगा। भैया तीस लाख का कर क्या रहे हो? To pay off debenture, debenture को पैसा चुका दो, ठीक है। कितने के डिबेंचर है? अस्सी हजार इंटरेस्ट है जो कि है आठ प्रतिशत, तो टोटल कितना? दस लाख। तो बोले जो तीस लाख आएगा ना पूरा प्रोजेक्ट में नहीं लगा रहा, तीस लाख में से डिबेंचर को पेमेंट कर देंगे, दस लाख बचा कितना? बीस लाख को लगाएँगे प्रोजेक्ट में। और बीस लाख से कितना कमाएँगे वो तो आप निकाल ही लोगे वही एजम्पशन से। पहला अल्टरनेटिव, पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से करोगे, कितने परसेंट पे? तो ये कंपनी पागल हो गई दिख रहा है आपको। पैसा कितने पे उठा रहे हो? बीस, बीस नहीं बारह परसेंट। और किनको चुका रहे हो? क्या बेवकूफ़ी है यार। तो बारह कभी ऐसा देखा है क्या? नहीं, मैंने ये भी देखा है, प्रैक्टिकल लाइफ में देखा है कि मेरा पर्सनल लोन है, मेरे पास बहुत सारा पैसा आया ना, तो मैं सोचता हूँ चलो ना एफडी कर देते। भैया एफडी क्यों करो, पहले उसको चुकाओ ना, पर्सनल लोन सोलह परसेंट ब्याज और आप एफडी करवा के साढ़े सात परसेंट ले रहे हो, पर बोले नहीं पैसा जमा रहेगा। अरे भाई पैसा जमा, यहाँ भी यही काम हो रहा है। पैसा कितने परसेंट पे उठा रहे हो? बारह, और कितने वाले को चुका रहे हो? आठ। ठीक है सर, डिसीजन ही गलत हो गया पूरा। पर ये हो सकता है कि डिबेंचर का मैच्योरिटी डेट आ गया होगा और आपको चुकाना ही पड़ रहा होगा। खैर यार मैं अंदर क्यों घुस रहा हूँ, सीधी सीधी बात हमको समझ में आ रही है। आगे अल्टरनेटिव टू, या तो यार शेयर इश्यू कर लीजिए एक लाख इंटू बीस, बीस लाख के, और बचा हुआ टर्म लोन कितना? बीस और दस तीस, ठीक। और ये भी मसाला लगा दिया, जो रेट ऑफ रिटर्न है ना वो उतना मत ले लेना, इम्प्रूव कर देना दो परसेंट से, दस परसेंट को दो परसेंट से बढ़ाओ। देखेंगे देखेंगे,
ट्वेल्व परसेंट ट्वेल्व ऐड होगा।
चलो देख लेंगे, देख लेंगे। और, और, और क्या होगा? प्राइस अर्निंग रेशियो कितना हो जाएगा? आठ। If the entire amount is raised as term loan. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस क्लास में, आज की क्लास में यही क्वेश्चन हो जाए तो बहुत अच्छा है। सर दो परसेंट से बढ़ेगा, ठीक है, और क्या हो जाएगा? प्राइस अर्निंग रेशियो आठ हो जाएगा। अगर पूरा पैसा किससे ले रहे हो? इट मीन्स, इट मीन्स मैं बोलकर बताऊं, वो ये कहना चाहता अगर आप टर्म लोन से पैसा लोगे तो, अ, दो परसेंट से ये बढ़ा देना और प्राइस अर्निंग रेशियो आठ कर देना। ऐसा बोल रहा है कि फिर से मैं गलत तो नहीं बोला।
पैसा लेंगे। अगर मैं टर्म लोन से पैसा लेता हूँ तो प्राइस अर्निंग रेशियो कितना हो जाएगा? आठ। और जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है उसको,
तो, तो स्टेशन की वजह से बढ़ेगा ना पे
अच्छा ये सेंटेंस अलग है,
सिर्फ बस पी रेशियो।
ये ये अलग है, ये किसी से भी पैसा लो कोई फर्क नहीं पड़ता। जो पी रेशियो है ना उसी की बात किया है टर्म लोन के। हाँ ऐसा बोलो ना सर, ये आप खुद ही ज्यादा सोच रहे हो। फाइनेंशियल प्लान कौन सा करना है और no change in price earning ratio. वो बोल रहे हैं प्राइस अर्निंग रेशियो में मान लो आठ नहीं होता, वही रहता है, तो बताओ क्या होता? तो ईपीएस तो वैसे भी निकल रहा है अपना। चलो हिम्मत दिखा रहे हैं, आंसर मैं बता दूँ 19.36 है 22.17। सर ये कहाँ का क्वेश्चन उठाया आपने? 51 नहीं, कहीं कुछ तो लिखा नहीं है, पर चलो करने से मतलब हम करते हैं। यहाँ तक कोई डाउट? इतना तो बना ही लेंगे सर। अब आगे कैसे बढ़े सर? सबसे पहले एग्जिस्टिंग कैपिटल एम्प्लॉयड लिखते तो सर पहले से शेयर कैपिटल भी है, कितना शेयर्स हैं? पाँच लाख इंटू दस, पाँच लाख इंटू दस। चला चलने का दिमाग तो बहुत कुछ चलता है एग्जाम में, जो ज़िंदगी में कभी नहीं चलता वो एग्जाम के दिन चलता है वहाँ। यार बीस से भी तो मल्टीप्लाई कर सकते हैं, कुछ लोगों को ऐसा भी लगता है <laughs> चलता है तो आगे चलते हैं। अच्छा नहीं बेटे मिक्स करोगे ना आप सर, मार्केट वैल्यू वेट होता था, एक बुक वैल्यू वेट होता था, ठीक है, ऐसा कुछ भी कहीं भी हो सकता है आप लोगों के साथ। अस्सी हजार डिवाइडेड बाय आठ परसेंट दस लाख। मैं तो डेट लिखा हूँ अभी, लॉन्ग टर्म लोन।
दो लाख बीस हज़ार डिवाइडेड बाय ग्यारह परसेंट, बीस लाख। रिटर्न अर्निंग है क्या? रिटर्न अर्निंग बीस लाख। और फिर क्या करेंगे टोटल? और टोटल जैसे ही करने जाऊंगा तो फिर मेरा दिमाग चलेगा यार डिबेंचर को तो वापस कर दिए थे पैसे। अच्छा कितना आ गया? दो लाख। ये आ गया कैपिटल एम्प्लॉयड। और एडिशनल कितना लग रहा है? तीस लाख, बीस लाख। तो मैं ऐसा लिख देता हूँ टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड सौ लाख था प्लस आया कितना? कैपिटल एम्प्लॉयड तीस लाख माइनस दस लाख, एक ही बात है ना यार। तो पहले लगा है बीस और लगा देंगे, सौ लाख था हम्म दोनों पे। अच्छा जो न्यू रिटर्न कमा रहे हो, मेरा कहना है कि सर वो जो दो परसेंट बढ़ा के निकल रहा है, दो परसेंट वो किस पे होगा? एक सेकंड, चलो यहाँ कितना आ गया? एक करोड़ बीस लाख। पहले ये लिख लिया, अब दो चीज निकाली। अब पहले आर ओ आई निकाल लेते हैं। आर ओ आई रिटर्न ऑन कितना नहीं था, कितना? ट्वेंटी डिवाइडेड बाय कितना? सौ लाख इंटू हंड्रेड कितना आ गया ये? ट्वेंटी। तो न्यू आर ओ आई तेईस को कितने परसेंट से बढ़ाना है? दो परसेंट से। ट्वेंटी फाइव ना यार, या तेईस को दो परसेंट से बढ़ाओगे कितना है सर? मेरा जीपी रेशियो था दस परसेंट, अब दो परसेंट से बढ़ गया, मतलब बारह हो गया यार। परसेंटेज को परसेंटेज से ऐसे ही बढ़ाते हैं हम लोग। तो टोटल कितना हो गया? फाइव परसेंट। भाई देखो अगर आप बिल्कुल मुद्दे की बात कर रहे हो, जरा मैं भी तो सुनूं। दो परसेंटेज इंटू दो परसेंटेज बोलो कितना आ गया पूरा?
परसेंट का परसेंट पॉइंट
दो परसेंट इंटू दो परसेंट कितना आ गया?
मतलब इसको फोर परसेंटेज स्क्वायर ऐसे लिख सकते हैं। दो परसेंट इंटू दो परसेंट कितना आएगा? पॉइंट जीरो फोर कर लो। Point point zero two into point zero two, point double zero four two, point triple zero two आए फोर। छोड़ो ये सब, ये सब फाइनल में। दो परसेंटेज इंटू दो परसेंटेज, दो परसेंटेज इंटू दो परसेंटेज होता है फोर परसेंटेज स्क्वायर। ग्यारह फीट इंटू दस फीट इंटू दस फीट कितना होता है?
अरे भाई।
आता है, किया है ना यार, दस फीट इंटू दस फीट तो या सौ स्क्वायर फीट बोलते हैं। आओ फाइनल में बात करेंगे, अभी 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 इसी में बात करते हैं। पच्चीस परसेंट यहाँ तक ठीक है, पच्चीस परसेंट। अब सवाल ये है, क्या कहना चाहता हूँ मैं, समझ रहे हो ना? अच्छा बताओ, एस्टिमेटेड ईबीआईटी। हाँ एस्टिमेटेड ईबीआई। अब मैं ये कह रहा हूँ कि यार ये पच्चीस परसेंट जो लगेगा वो बीस लाख पे लगेगा कि पूरा एक सौ बीस लाख पे लगेगा?
मॉडर्नाइजेशन दस लाख तो गया।
दस लाख तो निपटा दिया कहीं आपने, पूरा एक सौ बीस। कहीं शब्दों में ऐसा कुछ लिखा है क्या?
As a result of
Company expect to improve its rate of return by two percent as a result of modernization. पूरे पे लगाते हैं, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं कि बीस पे अलग लगाए, पूरे पे लगाते हैं, क्योंकि मॉडर्नाइजेशन हुआ है प्लांट का तो हो सकता है इम्प्रूव हुआ पूरा परफॉर्मेंस। चलो काम करें, कितने पे लगाओगे? एक बीस इंटू, वो तो आंसर में पता लगेगा ना। पच्चीस परसेंट बोलो कितना आ गया? अब निकला एस्टिमेटेड ईबीआई। अब क्या निकालना है हमको यार? प्राइस अर्निंग रेशियो, मतलब मांगा क्या है हमसे, बोला है कौन सा अल्टरनेटिव अच्छा है। याद रखना कि प्राइस अर्निंग रेशियो अगर दिया है तो एमपीएस ही निकालोगे। तो हमारे पास कितने अल्टरनेटिव्स हैं? दो। चलो टेबल बनाते हैं।
वन टू, पहले आ जाएगा हमारा एस्टिमेटेड ई, कितना आया था यार? तीस लाख, तीस लाख माइनस क्या करोगे? इंटरेस्ट ओल्ड कर गए ये है, कितना माइनस करोगे? डिबेंचर का माइनस करोगे क्या? डिबेंचर का माइनस करोगे कि नहीं करोगे? हम ये जो भी काम कर रहे हैं ये कब का निकाल रहे हैं, पास्ट का कि फ्यूचर का? फ्यूचर का। यार ये लगा देंगे तो क्या होगा, तो क्या होगा उस समय तो डिबेंचर रहेगी नहीं यार, ठीक है। सिर्फ टर्म लो ट्वेंटी टू थाउजेंड जीरो ऐसा पूरा न्यू पे भी आएगा। क्वेश्चन आपके सामने है, मुझे बार बार स्लाइड चेंज करनी पड़ती है।
बीस लाख का निकालेंगे बीस लाख।
हाँ बताओ, तीस लाख पे लगेगा कि बीस लाख?
तीस। वो रेस तो तीस।
हाँ तो तीस लाख का कितना प्रतिशत?
बारह।
तीन लाख, तीन लाख साठ हजार। दूसरे पे कितने हैं? दस लाख पे एक लाख बीस हजार। अब आ गया ई बी टी चौबीस लाख बीस हजार और कितना? Twenty six lakh sixty thousand minus tax पचास परसेंट, बारह लाख दस हजार, तेरह लाख तीस हजार।
इसके बाद क्या जाएगा यार, अर्निंग आफ्टर टैक्स बारह लाख दस हज़ार, तेरह लाख तीस हज़ार। शेयर कैपिटल है क्या? अब असली खेल तो ये है, नंबर ऑफ इक्विटी शेयर। सोच समझ के लिखना, सोच समझ के। यहाँ ना टाइम लगाना थोड़ा सा। पाँच लाख मतलब दूसरे में सर पाँच लाख तो है ही है, और कितने के
एक लाख।
अच्छा बोल दिया है क्या? तो फिर तो इसमें क्या छः लाख, आसान काम हो गया। ईपीएस आ गया two point four two, two point two one six into price earning ratio, debt या एट, उसने बोला है सब सब तो ये पूरा पैसा अगर आप लोन से ले रहे हो ना तो आठ, या डेट इक्विटी रेशियो चेक करने के लिए नहीं बोला, एट और ten, M P S nineteen point three six, twenty two point. Sir इस क्वेश्चन में हम कहाँ फंस सकते थे? एक तो वो तेईस परसेंट पच्चीस परसेंट, उसको तेईस को दो परसेंट से कैसे बढ़ा सकते थे आप? तेईस प्लस दो percent twenty three point four six, एक ये हो सकता था, और दूसरा डिबेंचर, और तीसरा वो जो ट्वेंटी फाइव परसेंट है वो एडिशनल पे लगेगा कि पूरे पे लगेगा। क्वेश्चन वाकई अच्छा था क्या?
सेकंड
अच्छा सेकंड पार्ट भी है। सेकंड पार्ट में बोला कि मान लो प्राइस अर्निंग रेशियो अभी, अभी कौन सा अच्छा, अभी कौन सा अच्छा ये, अगर प्राइस अर्निंग रेशियो आठ ना होके टेन ही होता तो क्या होता?
ट्वेंटी फोर पॉइंट
तो फिर ये वाला अल्टरनेटिव अच्छा होता। देख लो, if price earning ratio is ten times, फिर से निकालो एमपीएस दोनों में। दूसरा अल्टरनेटिव ये पूछ रहा है कि अगर प्राइस अर्निंग रेशियो टेन होता तो if price earning ratio ten times, दोनों का ईपीएस मालूम है आपको, बस मल्टीप्लाई कर दीजिए और लिख देना कि कौन सा अच्छा उस कंडीशन।
हो गया, आज तो बड़े सारे क्वेश्चंस बनाए हम। 53 क्या देखा देखा लग रहा है। ईबीआईटी दिया है, इंटरेस्ट एक बार देख लेते हैं, देख लेते हैं। ईबीआईटी दिया, इंटरेस्ट दिया है, EBT tax, earning after tax, reserve surplus है चार लाख, सात लाख, चार लाख की हमको ज़रूरत है। अगर डेट इक्विटी रेशियो कितने परसेंट से, चालीस परसेंट से, तो फिर प्राइस अर्निंग रेशियो एट हो जाएगा एंड इंक्रीज, ऐसा क्वेश्चन किया है। होमवर्क आंसर भी दिया है। मेरे ख्याल से अब मेरे पास क्वेश्चन ख़त्म हो गए, यही आखिरी क्वेश्चन अब नहीं है। ठीक, कल पढ़ेंगे हम ईबीआईटी, ये क्वेश्चन करने के बाद क्लास ओवर होगी, उसके बाद कल पढ़ेंगे हम इंडिफरेंस। मैथ्स कैसे है आपका? तो मजा आएगा थोड़ा सा मैथ्स है। हाँ, इंडिफरेंस कर्व बोलते
वो तो हो जाएगा अगर एक भी लिख दिया।
पढ़ते तो लिखा है, एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिया हुआ है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट को प्यार से क्या बोलते हैं? ईबीआईटी। एक सौ पाँच लाख। इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर दे दिया थर्टी थ्री लैक्स। और कोई अगर डिबेंचर का अमाउंट बताना भी चाहता है तो प्लीज़ मत बताओ, ज़रूरत नहीं है, तो बता भी नहीं सकते। ईबीटी दिया सेवेंटी टू, टैक्स का रेट दिया थर्टी फाइव, तो अर्निंग आफ्टर टैक्स दिया है, इक्विटी शेयर कैपिटल है और रिजर्व है तो दोनों मिलाकर दिया, और fifteen percent non convertible debenture है दो सौ बीस लाख, इसलिए उसने शायद दो सौ बीस का पंद्रह परसेंट निकाला होगा, थर्टी थ्री। एक बार चेक करो, दो सौ बीस का पंद्रह परसेंट वही आएगा थर्टी थ्री। मान लो सर वो थर्टी थ्री नहीं आता तो फिर चेक ही नहीं करते, जो दिया है वो दिया है, है ना, जबरदस्ती का काम नहीं करेंगे। टोटल कितना आ गया? पाँच सौ बीस। मार्केट प्राइस पर इक्विटी शेयर्स कितना दिया है? बारह, और पर डिबेंचर कितना दिया है? नाइन्टी थ्री। ईपीएस निकालना है। एस्टिमेटेड का तो चक्कर छोड़ो, भले जो दिया है ना उसी से ईपीएस निकल, कैसे निकलेगा यार ईपीएस? हमको अर्निंग आफ्टर टैक्स दिया है, divided by number of shares करो एक बार। नंबर ऑफ शेयर्स कितना? बीस।
टू पॉइंट थ्री फोर हो गया। वाह, पहला काम तो हो गया। क्या इसके लिए टेबल बनाओगे? ये तो दिख रहा है यार। हाँ बना के करेंगे, ठीक है। और percentage cost of capital to the company for debenture and cost of capital के कई जमाना हो गया, के डी और के ई, बस। चलो बना ही लेते हैं ना यार, घर में भी बनाओगे और क्योंकि ये क्वेश्चन अलग है, चलो बना लेते हैं। मैं ईपीएस निकाल दूं आपके लिए? हाँ नहीं, थैंक यू भी बोलना चाहिए। ईपीएस, ईपीएस। अब यार ये क्वेश्चन आठ नंबर का आएगा, दो लाइन में उड़ा दोगे, इंसल्ट है क्वेश्चन की। EPS is equal to things divided by number of shares. Earning कितना है यार? सिक्स आंसर। अब हमको निकालना है, एक तो क्या निकालना है, केडी और के। कॉस्ट ऑफ डेट पता है कैसे निकाला करते थे हम? I one minus tax divided by net proceeds. I कितना है यार? आपको जो लेना ले सकते हो, पंद्रह परसेंट के हिसाब से भी कर सकते हो, लेकिन पंद्रह परसेंट के हिसाब से तो मार्केट प्राइस कितना लेना पड़ेगा? Ninety three point seven five. तो पंद्रह के हिसाब से ले लेते हैं, पंद्रह वन माइनस टैक्स का रेट कितना है डिवाइडेड बाय आंसर कितना क्या है, टेन पॉइंट फोर। बस एकमात्र क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ, अगर आप थर्टी थ्री लेते तो क्या खेल होता?
मतलब 220 डिवाइडेड बाय 100 इंटू 93.7, करेक्ट, बिल्कुल सही।
सौ into ninety three point seven.
अब क्या निकाल ले, के ई, कुछ फॉर्मूला मालूम है? D one divided by K E minus G, या फिर D one divided by P zero plus G, या फिर R F plus R M minus R F into beta, वो तो लगेगा नहीं। चलो तो क्या करें, D one divided by plus G, D one मालूम है क्या? तो जितना अर्निंग है उसी को डिविडेंड ले लेते हैं। एक अर्निंग प्राइस मॉडल पढ़ाया था मैंने, याद नहीं भी है तो भी समस्या नहीं है, जो है उसी को हम डिविडेंड ले लेते हैं। तो कितना ईपीएस कितना निकला था, 2.34, प्राइस दिया है क्या? अब ग्रोथ आएगा कि नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता। जब अर्निंग को ही डिविडेंड ले लिया तो कहाँ से ग्रोथ आएगा? 19.5%। क्या डब्ल्यू ए सी सी निकालने का दिल कर रहा है? गुड, समझदार हो, मांगा भी नहीं। ओके, क्लास ओवर करना पड़ेगा क्योंकि अब मेरे पास क्वेश्चंस भी खत्म हो गए।